तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग वैसे टॉपिक को पढ़ने जा रहे हैं जो कि urdu_grammar का ये टॉपिक है। है ये छोटा सा और आप लोग इनफैक्ट जानते भी होंगे पहले से, लेकिन इस टॉपिक से क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में हर साल पूछा जाता है और वो भी नहीं तो एक दो नहीं दो तीन पूछा जाता है। जी हाँ, इस पाँच दस मिनट के वीडियो से आप लोगों का दो तीन नंबर क्लियर हो जाने वाला है, समझ लीजिए कि दो तीन नंबर आप लोगों के मुट्ठी में, क्योंकि हर साल इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछता है और दो तीन नंबर का पूछता है, यानी कि दो तीन क्वेश्चन पूछता है। इसीलिए वीडियो इंपॉर्टेंट है, छोटा सा है, छोटा पैकेट में बड़ा धमाका, तो अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। हो सकता है कि आप लोग पहले से जानते भी हो। उस टॉपिक का नाम है ज़िद। जी हाँ, ज़िद। लफ्ज़ तो आप लोग जानते ही हैं, वर्ड को कहते हैं, और ज़िद कहा जाता है अपोजिट वर्ड को, यानी कि विपरीतार्थक शब्द, उस तरह के शब्द जिसका अर्थ मतलब दूसरे शब्द के बिल्कुल विपरीत हो, उल्टा हो, अपोजिट हो, उस तरह के शब्द को कहते हैं हम लोग ज़िद, यानी कि विपरीतार्थक शब्द। ठीक है ना, the word that means opposite of another word. ठीक है, ये आप लोग आई होप जानते ही होंगे। और देखिए लफ्ज़ का जमा यानी कि प्लूरल क्या होता है? लफ्ज़ का मतलब एक वर्ड, एक लफ्ज़, और इसका जमा यानी कि प्लूरल होता है Alfaz. क्या होता है? Alfaz, यानी कि ढेर सारे लफ्ज़। ठीक है, तो यहाँ पर Alfaz लिखा गया है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये सारा का सारा Alfaz है। और इन, इन सभी Alfaz का ज़िद, ज़िद का मतलब उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द, यानी कि अपोजिट वर्ड। ठीक है, और ज़िद का प्लूरल क्या होता है? जमा। ज़िद का जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन होता है Azdaad। ज़िद मतलब एक अपोजिट वर्ड, Azdaad का मतलब होता है बहुत सारे अपोजिट वर्ड, यानी कि ज़िद जो है ना, ज़िद का जमा होता है प्लूरल बहुवचन Azdaad। तो यहाँ पर Alfaz दिए गए हैं, यानी कि ढेर सारे लफ्ज़ लिखे गए हैं, और उसका Azdaad यहाँ पर लिखा गया है, यानी कि ढेर सारे, इन सभी लफ्ज़ों के क्या है, ये अपोजिट वर्ड है, यानी कि Azdaad है, ढेर सारे ज़िद है, यानी कि अपोजिट वर्ड यहाँ पर लिखे गए हैं। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि लफ्ज़ और ज़िद यानी कि Azdaad किसे कहते हैं। और इम्पॉर्टेंट में लफ्ज़ यानी कि Alfaz और Azdaad जो है ना, उसको बोर्ड पर लिख दी हूँ ताकि आप लोग के एग्ज़ाम में कोई भी क्वेश्चन पूछे तो आप आसानी से बता सकते हैं। देखिए गरीब, गरीब है, गरीब का अपोजिट वर्ड क्या होगा? उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द वो होगा अमीर। लेकिन आपको लगता है कि इतना आसान आप लोग के एग्ज़ाम में पूछेगा? बिल्कुल नहीं, इतना आसान तो पूछता नहीं है। कभी इस तरह से पूछेगा कि बताइए आसमान का उल्टा क्या होता है? ये तो कोई भी बता सकता है, छोटा बच्चा भी बता सकता है कि आसमान का उल्टा ज़मीन, ठीक है, गरीब का अमीर, ठीक है, झूठ का सच, दिन का रात, हर इंसान बता सकता है। लेकिन आप लोगों के एग्ज़ाम में इतना आसान नहीं पूछता है। और इसीलिए जिस जिस तरह के क्वेश्चन आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और जितना हमारे पास अनुभव है, एक्सपीरियंस है, उस आधार पर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में देखी हूँ आप लोगों के एग्ज़ाम का, चाहे टेंथ हो या फिर ट्वेल्थ हो, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखकर और एक एक्सपीरियंस के आधार पर आप लोगों को जो इम्पोर्टेंट लफ्ज़ है ना और उनके ज़िद है वो बोर्ड पर मैं लिख दी हूँ। हो सकता है कि आप लोगों के एग्ज़ाम में इन्हीं Alfaz में से क्वेश्चन पूछ दे, हो सकता है कि ये उठा ले, बोल दे हकीकी का Azdaad यानी कि ज़िद क्या होगा, हकीकी का ज़िद क्या होगा। ऑप्शन में दिया रहेगा मिजाजी, तो आप लोग को पता रहेगा तभी तो आप लोग बता पाएंगे ना कि ज़िद क्या होगा, कौन से लफ्ज़ का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड क्या होगा। तो चलिए फटाफट देख लीजिए, और इसमें से कोई भी क्वेश्चन अगर आप लोग एग्जाम में पूछता है तो छोड़ कर नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट सही टिक करके आइएगा, ठीक है। और भी ढेर सारे वर्ड हैं, इसको देख लेते हैं, उसके बाद से फिर से मैं बोर्ड पर मिटा कर, बोर्ड को मिटा कर और बोर्ड पर लिख कर फिर आप लोगों को बताऊंगी। तो देखिए आइंदा क्वेश्चन पूछ सकता है कि आइंदा का, आइंदा का ज़िद क्या होगा। ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया रहेगा, जिसमें से एक ऑप्शन में रहेगा गुज़श्ता। तो आइंदा का अपोजिट वर्ड यानी कि विपरीतार्थक शब्द, उल्टा अर्थ रखने वाला यानी कि विपरीत अर्थ रखने वाला शब्द क्या है, गुज़श्ता। आइंदा और गुज़श्ता, आइंदा का मतलब होता है आने वाला और गुज़श्ता का मतलब होता है गुजरा हुआ, ठीक है। अकबर का उल्टा होता है यानी कि ज़िद होता है असगर, नसीब का होता है फिराज। ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। सारा का सारा जितना भी Alfaz लिखी हूँ ना और उसका Azdaad लिखी हूँ, ये हर एक Alfaz और Azdaad इंपॉर्टेंट है, आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन इसी से पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। जो जो इम्पोर्टेंट है वो मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ, और इसके अलावा और भी आप लोगों को Alfaz और Azdaad दिखाऊंगी। सबसे पहले इतना आप लोग समझ लीजिए। कसीर, कसीर का होता है ज़िद कलील, बहार का ख़ज़ा, बईद का करीब, इब्तदा का इंतहा। बईद का मतलब होता है दूर, करीब का मतलब होता है नज़दीक, इब्तदा का मतलब होता है स्टार्टिंग, ठीक है, और इंतहा का मतलब ख़त्म, ठीक है, अंत आप बोल सकते हैं। आगाज़ का तो अंजाम, मगरिब का तो मशरिक, बुलंद का तो पस्त, ठीक है, बुलंद मतलब ऊंचाई, पस्त मतलब आप बोल सकते हैं, क्या बोलते हैं उसको, स्तर, ठीक है। जुल्मत का तो नूर, इब्न का बिन्नत, इब्न का मतलब होता है सन यानी कि बेटा, और बिन्नत, बिन्त मतलब होता है बेटी, इब्न और बिन्त दो होता है, और एक होता है उम और एक होता है अबू, ठीक है। अबू का मतलब होता है पिता, फादर, और इब्न, उम का मतलब होता है माँ, इब्न का मतलब होता है बेटा, और बिन्त का मतलब होता है बेटी। तो इब्न का उल्टा बिन्त हो जाएगा, ठीक है। शुमाल का हो जाएगा जुनूब। देखिए शुमाल का उल्टा जुनूब, मगरिब का मशरिक, ये दोनों याद रखिएगा। मगरिब, मशरिक, शुमाल, जुनूब, ये तो आप लोग को याद होगा ना, पूरा पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ठीक है, उस वही है। अच्छा, पूरब को उर्दू में क्या कहते हैं ये भी आप लोगों को पता रहना चाहिए, तभी आप लोग इसका अपोजिट बता सकते हैं। पूरब का उल्टा पश्चिम, उत्तर का उल्टा दक्षिण। तो इस तरह उर्दू में पूरब को कहते हैं क्या, मशरिक कहते हैं, और पश्चिम को मगरिब कहते हैं, ठीक है। तो मश, पूरब और पश्चिम एक दूसरे के अपोजिट है, यानी कि मशरिक और मगरिब, ठीक है। उसी तरह शुमाल जुनूब यानी कि उत्तर और दक्षिण, शुमाल का मतलब होता है उत्तर, जुनूब का मतलब होता है दक्षिण, ठीक है। तो शुमाल जुनूब एक दूसरे का अपोजिट वर्ड हो गए। मौजूद का होता है मादूद, गायब का ज़िद यानी कि विपरीतार्थक शब्द होता है हाजिर, वीरान का होता है आबाद, फ़तेह का होता है शिकस्त, ये देखिए, मुस्बत का होता है मनफी, पुख्ता का मतलब होता है ख़ाम, मुफरद का होता है मुरक्कब। ये तो आप लोग जानते ही हैं ना मुफरद और मुरक्कब किसे कहते हैं। ये हर एक चीज़ urdu_grammar में आप लोगों को बता भी चुकी हूँ। अगर आप लोग स्टार्टिंग से देखते आ रहे हैं हर एक वीडियो तो आप लोगों को पता होगा। देखिए, अगर urdu_grammar का आप लोग और भी वीडियो नहीं देखे, यानी कि इसके पहला वाला वीडियो नहीं देखे हैं, तो आप लोग ज़रूर देख लिया कीजिएगा। हर एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग को पढ़ाते चले आ रही हूँ, जिसे जानना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप लोग के एग्जाम में 33% क्वेश्चन urdu_grammar से रहता है, ठीक है। और जो व्यक्ति urdu_grammar का मेरा ऑल वीडियो देख लेगा ना वन बाई वन करके, मैं गारंटी ठोक कर बोल रही हूँ कि उसको urdu_grammar के एक भी क्वेश्चन बनाने से कोई नहीं रोक सकता, वो 100% करेक्ट बना कर आएगा, ठीक है। मैं गारंटी ठोक कर बोलती हूँ कि urdu_grammar से एक भी क्वेश्चन आप लोगों का नहीं छूटेगा। बस आप लोग जितना भी urdu_grammar के टॉपिक को पढ़ाई हूँ ना, एक एक करके देख लीजिए। इसी चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए, urdu_grammar न्यू सेशन 2023-24 के नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगा और सारा वीडियो वहीं पर वन बाई वन करके अवेलेबल है, ठीक है। कमाल का ज़वाल, दोज़ख का तो बहशत, हिजर का वसाल और हाजिर का ज़ाहिर का बातिन। तो ये कुछ थे, और भी मैं बोर्ड में डालकर लिख देती हूँ। हाँ, तो अब यहाँ पर फिर से ध्यान दीजिए, बोर्ड पर मैं लिख दी हूँ Alfaz और Azdaad, समझ तो गए हैं, ढेर सारे लफ्ज़ हैं और उसके Azdaad यानी कि अपोजिट वर्ड्स हैं। देखिए, शम्स का कमर, जदीद का कदीम, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, पिछला नहीं, इसके पिछला वाला, शायद इसके पिछले वाले सेशन में नहीं, याद नहीं आ रहा है कौन से ईयर में पूछा था, लेकिन हाँ ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। जदीद का ज़िद क्या होता है, जदीद का ज़िद दर्ज ज़ैल में से कौन है, इस तरह क्वेश्चन पूछा था और ऑप्शन में दिया था कदीम। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, हो सकता है कि इस बार पूछ दे। इज़्ज़त, ठीक है, इज़्ज़त का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड होता है ज़िल्लत। तुलू का गुरूब, आफ्ताब का महताब, आफ्ताब का मतलब सूरज, महताब का मतलब चांद। हक का बातिल, अव्वल का आखिर, इनकार का इकरार, कसीदा का मरसिया, मारूफ का मजहूल, रहमत का ज़हमत, आज़ाद का ग़ुलाम, इज़्ज़त का ज़िल्लत, आला का अदना, खुश्क का तर, इकबाल का अदबार, ज़मीर का नज़ीर, अमानत का ख़यानत, कमाल का ज़वाल, वीरान का आबाद। वीरान मतलब खाली, जहाँ पर मतलब जिस जगह पर कोई भी इंसान नहीं रहता उसको कहते हैं वीरान। और आबाद का मतलब जो जगह आबाद हो, मतलब जहाँ पर लोग रहते हों, ठीक है। दुनिया का आखिरत, हाजिर का गायब, ठीक है, हाजिर का मतलब जो सामने मौजूद हो, गायब का मतलब जो सामने मौजूद ना हो, ठीक है। मुख्तसर और तवील, मुख्तसर का मतलब होता है लघु, मतलब ज़्यादा लंबा नहीं, मीडियम शॉर्ट होता है, और तवील का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा लंबा, ठीक है। और आबादी से होता है ना मुख्तसर सवालात और तवील सवालात। मुख्तसर सवालात मतलब लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय प्रश्न, यानी कि उस तरह के सवाल जिसके ज़्यादा आंसर, ज़्यादा लंबा आंसर ना हो। एक होता है तवील सवालात, यानी कि बहुत लंबा लंबा आंसर वाला जो क्वेश्चन होता है उसको कहते हैं तवील सवालात, ठीक है। और आबादी, आबादी का बयाबान, ठीक है, ज़िद होगा। बादशाहत का ज़िद यानी कि उल्टा जो शब्द होगा यानी कि ज़िद, वो होगा जमहूरियत। तल्ख का शीरी, तल्ख का मतलब होता है कड़वा, शीरी का मतलब होता है मीठा। तो ये हो गया।
Alfaz के कुछ Alfaz थे जो कि मैं आप लोगों को बता दी, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जितना भी आज के इस वीडियो में बता दी, अगर इसको ध्यान में रख लेते हैं तो समझिए कि यहाँ से आप लोग को दो तीन नंबर पक्का है। और भी अगर आप लोग के पास बुक है और उसमें Alfaz और Azdaad दिया गया है तो आप एक नज़र दौड़ा लें, मतलब एक बार ज़रूर पढ़ लें ताकि वो चीज़ें माइंड में फिट हो जाए। मतलब Alfaz के Azdaad आप लोगों के माइंड में एक तरह से पहला इम्प्रेशन नहीं होता है, पहला इम्प्रेशन बन जाना, छाप बन जाना दिमाग में। अगर एक बार किसी चीज़ को पढ़ लिया जाता है ना, ऐसे होता है ना कि कहीं नई जगह हम लोग जाते हैं, ठीक है, और वहाँ पर घूम घाम कर और फिर चले आते हैं और फिर एक दो साल के बाद जाते हैं, तो जिस जिस जगह पर हम लोग गए रहते हैं वहाँ पर जाते हैं तो हम लोग को याद आता है कि अच्छा हम यहाँ पर आए थे, हम ये देखे थे, हम ये किए थे, ये जगह मुझे देखा देखा सा लग रहा है, इस तरह होता है ना। उसी तरह आप लोग जितने भी Alfaz के Azdaad है, अगर आप लोग के बुक में दिया गया है या फिर आज के इस वीडियो में जितना भी Alfaz का Azdaad अभी आप लोग को बताई, इसको एक नज़र पढ़ लेंगे ना, एक नज़र दौड़ा लेंगे तो आप लोग के दिमाग में इसका छाप बना रहेगा। और इसमें से एक भी क्वेश्चन अगर आप लोग के एग्ज़ाम में पूछेगा ना तो आप अंदाज़ा तो लगा सकते हैं एटलीस्ट कि कौन से लफ्ज़ का ज़िद क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता है। अब मान लीजिए पूछ दिया कि रहमत का ज़िद क्या होता है, ऑप्शन में दिया रहेगा मजहूल, ऑप्शन बी में दिया रहेगा गुरूब, सी में दिया रहेगा आखिर और डी में दिया रहेगा ज़हमत। तो आप लोग दिमाग लगा सकते हैं ना कि रहमत का तो मजहूल नहीं होगा, ना ही गुरूब होगा, ना ही आखिर होगा, रहमत का ज़हमत हो सकता है। तो इस तरह जब इम्प्रेशन बना रहेगा आप लोगों के माइंड में, छाप बना रहेगा ना, आप बोल सकते हैं, तो आप लोग एटलीस्ट इतना तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन से लफ्ज़ का ज़िद क्या होगा। तो एक नज़र ज़रूर पढ़ लिया करें, ठीक है। तो I hope आप लोगों को आज के इस वीडियो में जितना भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएँ। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट मैं आप सभी लोगों से करना चाहती हूँ, अगर आप लोगों को समझ में आता है तो लाइक ज़रूर करें, लाइक करके ही जाएं और जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं, छोटे बड़े भाई बहन जो कि टेंथ और ट्वेल्थ क्लास की तैयारी कर रहे हैं, उनके पास वीडियो को शेयर करें, दूसरों तक वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करें और चैनल को सब्सक्राइब इसलिए करें ताकि मेरी रोज़ अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।